दोस्तों, काफ़ी बार आपने देखा होगा कि बहुत सारे ट्रांसफार्मर में इनपुट कहाँ से होगा और आउटपुट कहाँ से होगा, ये मेंशन नहीं रहता। जैसे कि लोकल ट्रांसफार्मर जो आते हैं उनमें मेंशन नहीं रहता। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि बहुत ही सिंपल तरीके से एक मल्टीमीटर के माध्यम से हम कैसे पता कर सकते हैं कि कौन सी वायर इनपुट है और कौन सी आउटपुट है। तो इस वीडियो को पूरा देख लेना और हाँ, लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार ट्रांसफार्मर मेरे पास यहाँ पर रखे हैं। अब भाई इसमें पता कैसे करें कि कौन सी पिन इनपुट है कौन सी आउटपुट, आपको एक एक करके बताऊंगा। चलिए यहाँ पर रख लेते हैं इनको अलग अलग और एक एक ट्रांसफार्मर से आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर बहुत ही सरल तरीके से हम ये ट्रायल कर सकते हैं और सभी मैं बताऊंगा। यहाँ पर अलग अलग पिन वाले ट्रांसफार्मर मेरे पास पड़े हैं तो सभी मैं आपको प्रैक्टिकली मैं बता दूंगा। पहले ये जो ट्रांसफार्मर है मेरे पास, ये कंपनी का ट्रांसफार्मर है। अभी इसमें तो मेंशन है भाई, देखिए इनपुट हमारा वाइट और ब्लैक से होना है। जैसे कि ये एक मिनट आपको क्लियर दिखाऊं, इनपुट वाइट और ब्लैक से होना है, ये देखिए लिखा हुआ है। और आउटपुट होना है ब्लू और ब्लू से, ये देखिए 12 वोल्ट आउटपुट यहाँ से होना है। अगर हमें देखिए, अगर यहाँ पर लिखा नहीं होता तो कैसे हम पता करते। तो आगे एक ट्रांसफार्मर और दिखाऊंगा जिसमें लिखा नहीं है, फिर भी हम आसानी से ट्रैक कर सकते हैं। वहाँ पर सेम तार होती है और जो कंपनी के ट्रांसफार्मर होते हैं उसमें एक खास बात होती है, जो इनपुट वायर होती है वो थोड़ी सी मोटी होती है और आउटपुट थोड़ी सी पतली होती है। अभी ट्रांसफार्मर में हमने पता कैसे करना है, अगर वायर, अगर आपको पता नहीं है सेम वायर लगी है, जैसे सेम कलर की लगी तो पता कैसे करें, ये देख लीजिए। सबसे पहले मल्टीमीटर को आपने बजर के रेंज पे रख लेना होगा। देखिए यहाँ पर मैं रख लेता हूँ, फिर आपको मैं बताता हूँ। देखिए बजर के रेंज पे मैं रख चुका हूँ। अभी क्या करना है, चलिए इसको थोड़ा सा साइड में कर लेता हूँ ताकि ये दोनों चीज़ें आपको बहुत ही आसानी से दिख जाएं। अब एक चीज़ आपने ध्यान देनी होगी, दोनों वायर में देखिए, दोनों वायर ट्रांसफार्मर क्या होता है। तो सबसे पहले आपको बता दूं ट्रांसफार्मर किस तरीके से वर्क करता है, एक छोटे से डायग्राम से आपको बता देता हूं, फिर आप समझने में आपको बहुत ही आसानी रहेगी। अगर ट्रांसफार्मर से रिलेटेड वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो देखिए आपको बहुत ही बहुत ही आसानी से यह समझ में आ जाएगा। और देखिए बड़े ध्यानपूर्वक देखिएगा, यहाँ से देखिए ट्रांसफार्मर का जो सिंबल होता है ये है, यहाँ पर ये सिंबल है। अगर सिंबल बिल्कुल एक्यूरेट तो नहीं हो पाएगा क्योंकि यहाँ पर जल्दबाजी में मैं बना रहा हूँ, तो ये है, ये है ट्रांसफार्मर। तो यहाँ से दो वायर इनपुट की होंगी, दो वायर आउटपुट की होंगी। अब काफ़ी लोग ये कह रहे होंगे भाई इनपुट और आउटपुट कैसे हुआ, यहाँ से इनपुट हो गया और आउटपुट तो यहाँ से डायरेक्ट होना चाहिए था, बीच में आपस में ये कैसे होगा। भाई यही ट्रांसफार्मर की खास बात होती है। यहाँ इन दोनों वायर में हमें कंटिन्यू एक जो इनपुट होनी है, जैसे यहाँ पर से 220 वोल्ट हमारी इनपुट होगी, यहाँ से इनपुट तो यहाँ पर हम इन दोनों में ये मल्टीमीटर की दोनों प्रोब्स लगाएंगे तो इनपुट में तो हमें ज़्यादा ओम्स दिखाएगा और लगभग डेढ़ सौ, दो सौ से ऊपर ही दिखा सकता है। तो सभी में अलग अलग दिखाएगा कि कितने ओम का है क्या है करके। आ, हो सकता है किसी में अलग दिखाए, तो ये मैं एक्यूरेट नहीं बता पाऊँगा, ये अभी मैं टेस्ट करके बता दूंगा। अब आउटपुट यहाँ से जो निकलेगा, यहाँ पर हम कंटिन्यू यहाँ पर कंटिन्यूटी चेक करेंगे तो यहाँ पर हमें ये तो एक तो फुल शॉर्टिंग दिखाएगा, मतलब फुल शॉर्टिंग नहीं होगी, वहाँ पर कुछ ओम्स आपको दो तीन ओम्स चार ओम्स दिखा सकता है, वो ट्रांसफार्मर के आउटपुट पर डिपेंड करता है कि कितने ओम्स वहाँ पर शो करेगा। लेकिन यहाँ पर आपको बीप साउंड पूरा पूरा सुनाई देगा, कहाँ पर, आउटपुट में मल्टीमीटर के दोनों प्रोब लगाने पे। और देखिए यहाँ पर और यहाँ पर देखिए इन दोनों में के बीच में कुछ ऐसा एक मैग्नेटिक फील्ड तैयार होता है कि यहाँ पर आउटपुट को उतना वोल्टेज वो सप्लाई करता है। ये सब डीपली आपने समझना होगा, इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा ट्रांसफार्मर किस तरीके से वर्क करता है। फिलहाल टेस्टिंग की बात करेंगे हम, फिलहाल मोटे मोटे तौर पे आपको बता दिया। वैसे ही यहाँ पर यहाँ पर तो मेंशन है इनपुट आउटपुट, फिर भी आपको बता दूँ, वहाँ पर मल्टीमीटर को मैंने कंटिन्यू पे सेट कर लिया है। ये देखिए ब्लू वाली वायर आपको बता दिया था, वहाँ पर जहाँ पे फुल शॉर्टिंग या फुल बीप देगा वो है हमारी आउटपुट की, जहाँ पर बीप मारेगा और कुछ बहुत कम जो इनपुट होगा उसमें ज़्यादा ओम और जो आउटपुट होगा उसमें कम ओम दिखाएगा। देखिए फुल बीप मार रहा है, कितने ओम दिखा रहा है, दो ओम, ये आउटपुट है। जहाँ पर बीप यहाँ पर सुनने को हमें मिलेगा वो होगा हमारा आउटपुट। अब इनपुट में देखते हैं, यहाँ से 220 वोल्ट इनपुट होनी है, इस चीज़ को आप समझिए। तो देखिए वहाँ पर 101 मिनट अच्छी तरह इसको लगा देता हूँ, एक सौ सड़सठ अड़सठ के आसपास, चलिए सड़सठ में रुक गया तो एक सौ सड़सठ ओम से दिखा रहा है। मतलब जहाँ ज़्यादा ओम यहाँ पर दिखाएगा वो होगा इनपुट, और जहाँ पर बीप साउंड पूरा आएगा और बहुत कम ओम दिखाएगा वो होगा हमारा आउटपुट। चलिए इसको रखता हूँ मैं साइड पे और एक ऐसा ट्रांसफार्मर लेता हूँ जिसमें कुछ भी मेंशन नहीं है। और ये सारे के सारे ट्रांसफार्मर हमारे हैं step down transformer. तो उस ट्रांसफार्मर अलग अलग टाइप के आते हैं, तो फिलहाल मेरे पास यहाँ step down ही है। अब ये ट्रांसफार्मर आप देखेंगे तो भाई आप यही कहेंगे कि ये जो है हमारा इनपुट का यहाँ से लाइट इनपुट होगी 220 वोल्ट और इनसे निकलेगी। तो एक तुक्का लगाना अलग है और सीखना और उस चीज़ को पहचाना बहुत अलग है। और ये लोकल ट्रांसफार्मर है, आप बिल्कुल देखिए आसानी से इसमें आप पता भी नहीं कर पाएंगे, सारी की सारी वायर बिल्कुल एक ही मोटाई की है। अभी देखिए इसमें आसानी से हम पता कर लेंगे। चलिए इसको इस तरीके से लगाऊँ ताकि आपको अच्छी तरीके से दिखाई दे, कंफर्टेबल आपको लगे देखने में और बहुत ही आसान तरीके से समझ में आ जाए। चलिए इसको सेट कर लिया है। अभी करना क्या हमने, इसको देखिए यहाँ पर देख लीजिएगा, ये देखिएगा सबसे पहले अब यहाँ पर इन दोनों को ही टेस्ट करेंगे, अभी पता चल जाएगा इनपुट है कि आउटपुट। देखिए भाई ये तो आउटपुट है, क्योंकि यहाँ पर फुल्ली बीप दे रहा है, यहाँ से आउटपुट है। वो बाद में टेस्ट करके पता चल जाएगा कि इसमें से कितने वोल्ट हमारी आउटपुट निकल रही है। तो ये आउटपुट है हमारी। अब यहाँ पर चेक करते हैं, इन दोनों को चेक करते हैं। चलिए यहाँ पर इन दोनों को चेक कर लेते हैं। तो इन दोनों में कोई रीडिंग नहीं आ रही, और इनमें देखते हैं, इन दोनों में कोई रीडिंग नहीं आ रही, और इसका मतलब एक बार इन दोनों में चेक कर लेते हैं। तो ये बीच वाले देख लेते हैं। तो बीच वाला इसका मतलब इनपुट का है सत्तर ओम्स दिखा रहा है। इससे पहले हम बाहर के भी चेक कर लेते हैं पीले वाले। चलिए, तो भाई ये जो पीले वाले हैं ये आउटपुट के हैं और ये भी आउटपुट, मतलब इसमें से दो वायर हमारी आउटपुट की निकल रही है, पीला और इस तरफ नीला वाली, और बीच वाली हमारी यहाँ से वोल्टेज इनपुट होएगी, मतलब 220 वोल्ट यहाँ से इनपुट करेंगे तो इन दोनों में से आउटपुट निकलेगी और साथ ही इनसे भी आउटपुट निकलेगी। तो बहुत सारे ट्रांसफार्मर अलग अलग वोल्ट आउटपुट करते हैं, तो इसमें से पता नहीं कितने वोल्ट आउटपुट होनी है। इस चलिए इसी की टेस्टिंग करके आपको लास्ट में एक बार बता दूंगा कितने वोल्ट यहाँ से आउटपुट होनी है। और ये देख लीजिए, ये है इनपुट की, क्योंकि इसमें कोई भी बीप हमें नहीं मिल रही। देखिए देखिएगा लास्ट में आप ध्यान दीजिएगा लाल वाली वायर। चलिए इसको रखते हैं हम साइड पे। और यहाँ पर एक और ट्रांसफार्मर है, सारे ट्रांसफार्मर बिल्कुल अलग अलग दिखाऊंगा आपको। तो यहाँ पर तो देखिए, यहाँ पर तो पहचान हो ही जाएगी। यहाँ पर ये बारह जीरो बारह का है, असल में मैंने इसको खुद ही रिपेयर करके रखा हुआ है। और यहाँ पर मैंने इसको बनाया था, बिल्कुल डैमेज कंडीशन में था, अलग से वायरिंग करके इसको बना रखा, आप देख सकते हैं बिल्कुल एक काम चलाओ मैंने बना रखा है। तो यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर यहाँ पर इसके दो वायर जो ऊपर हैं उनको मैं देखता हूँ पहले। मेरे को पता है यहाँ पर कौन सा इनपुट है कौन सा आउट, फिर भी आपको एक प्रैक्टिकली तौर पे हर हर प्रकार के ट्रांसफार्मर में दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे एक सफ़ेद में लगा लिया, काले पे लगा लिया, देखिए सॉरी लाल पे लगा लिया। अब देख सकते हो वहाँ पे कितना दिखा रहा है, एक सौ बयासी दिखा रहा है दो अलग वायर पे, इसका मतलब ये इनपुट है और ये आउटपुट है करके हमें कैसे पता चलेगा, बीप मारना चाहिए भाई। एक रेड पकड़ ली और एक बीच वाली पकड़ ली, देखिए बीच वाली पकड़ ली तो बीप मार रहा है, और लास्ट वाली पकड़ ली तो लास्ट वाली में भी बीप मार रहा है। मतलब ये बिल्कुल हमारा पता चल गया कि कौन सी इनपुट है कौन सी आउटपुट। इनपुट में बीप नहीं मारेगा, ज़्यादा ओम शो करेगा, आउटपुट में बीप मारेगा और कम ओम शो करेगा। तो अब पकड़ते हैं इस ट्रांसफार्मर को। दो तीन दिन पहले आपको इसके बारे में भी शायद बताया था मैंने, तो वीडियो चलिए इसमें अच्छी तरीके से समझ लीजिए आप। यहाँ पर यहाँ पर देखिए ये दो वायर मोटी है भाई, ये कंपनी का ट्रांसफार्मर है, इसमें मेंशन भी कर रखा है। मैंने आपको दोनों के बता दिए, जो कंपनी का है और जो विदाउट या लोकल है उसमें भी किस तरीके से हमने चेक करना है। सभी में एक ही मेथड यूज होगा। यहाँ पर बता रखा है जो इनपुट होना है, आईपी मतलब इनपुट, रेड और रेड। भाई रेड और रेड तो दो हैं, तो इनपुट किस में होना है, तो चलिए ऐसे ही बता देता हूँ, लिखा भी है फिर भी आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर दो मोटी वाली रेड में हम लोग चेक करेंगे सबसे पहले। देखिए तो यहाँ पर भाई कितना ओम दिखा रहा है, थर्टी नाइन दिखा रहा है, इसका मतलब आ, ये जो है इनपुट है। ज़्यादा ओम दिखा रहा है तो इनपुट है, बीप नहीं मार रहा मतलब इनपुट है, और जहाँ पे बीप मारेगा आउटपुट है। दो ऊपर जो रेड वाली जो दो वायर कटी थी, चूहे ने काट रखी थी, उसको मैं चेक करता हूँ। भाई ये देखिए बीप मार रहा है, तीन ओम दिखा रहा है, इसका मतलब ये आउटपुट है। तो जो यहाँ पर दिखा रखा है रेड और रेड, ये मोटी वाली इनपुट है, और लास्ट में दिखा रखा है दस वोल्ट जो है आउटपुट होनी है, तो रेड और रेड यहाँ से आउटपुट दस वोल्ट निकलेगी हमारी। और ये ब्लू ब्लैक ब्लू ये तो इन, ये आउटपुट अठारह वोल्ट निकली है। फिर भी इसमें से चेक करेंगे हम, फिर भी कन्फ्यूजन हमारा दूर हो जाएगा। कन्फ्यूजन का दूर होना कोडिंग के माध्यम से, या जो लोकल ट्रांसफार्मर तो उसी में दिक्कत आती है। तो यहाँ पर आप फिर भी देख सकते हैं, यहाँ पर एक मिनट, इसको भी मैं अच्छी तरह देखिए बीप मार रहा है और यहाँ पर देखिए बीप मार रहा है। तो आसानी से आपने देख लिया कि किस तरीके से हम ट्रांसफार्मर में इनपुट और आउटपुट को आसानी से ट्रैक कर सकते हैं। अब चलिए एक प्रैक्टिकल आपको मैं दे देता हूँ। इस ट्रांसफार्मर में आपको मैंने बताया था ये रेड वाली इनपुट होनी है, क्योंकि यहाँ पर हमें ज़्यादा ओम शो कर रहा है। देखिए एक मिनट आपको दिखा दूँ, कन्फ्यूजन किसी बात का ना हो। देख लिया आपने, ठीक है। यहाँ पर मैं इनपुट दे देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसको कनेक्ट कर लिया है। अब मैं ऑन कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको सबसे पहले मैं लाइन दिखा देता हूँ। यहाँ पर मल्टीमीटर को यहाँ पर साढ़े सात सौ वोल्ट की रेंज पे रखा है और यहाँ पर दिखा देता हूँ कितना वोल्ट हमें मिल रही है अभी। एक मिनट, यहाँ पर एक सौ चौरानवे तिरानवे वो अप डाउन हो रही है, तो इतनी वोल्ट हमें एसी फुल एसी मिल रही है। तो एसी सेक्शन में ट्रांसफार्मर का हमें चेक किया जाएगा। अब पीले वाले कौन से वाले हैं, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा इसको हटके मैं लगा देता हूँ। भाई करंट भी है तो बॉडी में पता नहीं क्या है, करंट होगा कि नहीं, पुराना ट्रांसफार्मर है। चलिए पीले वाले कितने वोल्ट के हैं अभी पता चल जाएगा, कितने वोल्ट आउटपुट करते हैं। तो यहाँ पर इसको 200 में लगाऊंगा, देखिए 200 में सेट करता हूँ तभी पता चल पाएगा। step down है तो यहाँ पर 10 वोल्ट हमारा ये आउटपुट पीले वाले वायर दे रहे हैं, और ये कितने वोल्ट आउटपुट दे रहे हैं ये भी पता चल जाएगा। तो ये देखिए ये है 12 वोल्ट आउटपुट ये हमें दे रहे हैं नीले वाले। तो आसानी से पता कर लिया कि ये कितने वोल्ट इनपुट और आउटपुट, सॉरी कितने वोल्ट आउटपुट दे रहे हैं, और कैसे पता करना है ये आपको बता दिया। और साथ ही ये भी बता दिया मैंने आपको कि भाई बड़ी ही आसानी से इनपुट और आउटपुट वायर का हमने कैसे पता करना है। वीडियो अच्छी लगी और कुछ सीखने के लिए मिला तो ज़रूर इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके कुछ ना कुछ नया सीखने की कोशिश करें। आज के लिए भी इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।